Hello friends, this is your A. B. Rachanakar Sir. आपके अपने YouTube channel The Vision Classes में एक बार फिर से स्वागत है। आज हम लोग 12th class के chemistry का फिजिकल पार्ट पढ़ेंगे, जिसमें हम लोग का पहला चैप्टर आता है Solid State, उसके बारे में आज हम लोग पढ़ेंगे, समझे ना। तो आज हम लोग 12th class के जो chemistry है उसके बारे में आज फिजिकल का स्टार्ट करने जा रहे हैं, Solid State, समझे ना। तो फिजिकल chemistry का पहला चैप्टर आपका क्या है, Solid State, स्टेट जिसे बोला जाता है ठोस अवस्था, ठोस अवस्था। दोस्तों तो ये चैप्टर से हम लोगों को चार नंबर के क्वेश्चन, चार नंबर के पूछे जाएंगे, चार मार्क्स पूछे जाएंगे इस चैप्टर से। तो ये चैप्टर Solid State जो है इसमें थ्योरी और न्यूमेरिकल दोनों हैं जो बहुत ही अच्छे हैं। समझिए तो फिजिकल chemistry का सबसे आसान चैप्टर आपका माना जाता है क्या, Solid State, जिसको पढ़ने में बहुत ही मजा आएगा। हम लोग पढ़ेंगे इसके बारे में, Solid State के बारे में। तो दोस्तों Solid State को पढ़ने से पहले थोड़ा सा हम पढ़ लेते हैं क्या मैटर कहते हैं किसको। Solid State से पहले हम लोग देखते हैं थोड़ा सा कि मैटर, मैटर कहते हैं किसको, हाँ यानी मैटर पदार्थ, पदार्थ कहते हैं किसको। तो दुनिया में जो भी कुछ हो, समझे ना, जो हमें दिखाई दे या दिखाई ना दे, दुनिया में जो भी कुछ हो जो हमें दिखाई देता हो या दिखाई ना देता हो, समझे ना, जिसके पास द्रव्यमान होगा और जो जगह छेकेगा क्या कहलाएगा, मैटर कहलाएगा। दुनिया में जो भी कुछ हो जो दिखाई दे या दिखाई ना दे, लेकिन उसके पास द्रव्यमान होना चाहिए और वो क्या करेगा, स्थान घेरेगा, जगह छेकेगा, वो क्या कहलाएगा, मैटर कहलाएगा। तो मैटर को जनरली तीन भागों में बांटा गया है। कितने भागों में बांटा गया है, तीन भागों में बांटा गया है, जिसमें पहला को बोला जाता है सॉलिड, दूसरा को बोला जाता है लिक्विड, तीसरा आपका हो जाता है क्या, गैस, है ना। ठोस, सॉलिड को बोला जाता है ठोस, लिक्विड को द्रव, और ये आपका गैस का गैस ही होता है, समझा। तो ये क्या होता है आपका ठोस, द्रव, गैस। तो मैटर को तीन भागों में बांटा गया, ठोस, द्रव और गैस। तो ऐसे देखा जाए कि कहा जाए कि ठोस को कितने भागों में बांटा गया मूलतः, तो तीन भागों में बांटा गया है, कितने, कौन कौन, सॉलिड, लिक्विड, गैस, है ना। लेकिन पूछा जाए कि सॉलिड के चौथा अवस्था कौन सा होता है, तो वो बोला जाता है प्लाज्मा को बोला जाता है। और पांचवा अवस्था कौन होता है, तो बोस आइंस्टाइन होता है। ये सब आप लोगों को लिक्विड और गैस ये सब आप लोग को इलेवेंथ क्लास में आप लोग पढ़ लिए होंगे, समझे ना। तो हम लोग पढ़ेंगे यहाँ पे क्या, सॉलिड के बारे में, से कि सॉलिड क्या है, इसके अवस्थाओं के बारे में हम लोग पढ़ेंगे कि सॉलिड को कितने भागों में बांटा गया है उसके बारे में आज हम लोग चर्चा करें। तो दोस्तों आइए आज हम लोग स्टार्ट करते हैं सॉलिड के बारे में, समझे ना। देखते हैं सॉलिड क्या है, ठोस। तो ठोस chapter start, solid state start करने से पहले हम लोग देखते हैं कि Solid State कहते हैं किसको, इसका परिभाषित कर, इसे परिभाषित करेंगे किस कैसे ना। तो बोलेंगे क्या कि पदार्थ की वह अवस्था जिसमें उसका आकार और आयतन दोनों निश्चित होगा तो उस अवस्था को ही क्या कहेंगे, Solid State कहेंगे। तो दोस्तों आइए आज हम लोग देखते, देखते हैं कि ठोस अवस्था यानी ठोस को कितने भागों में बांटा गया है इसके बारे में आज हम लोग देख लेते हैं। तो ठोस यानी सॉलिड है ना, ठोस कहेंगे किसको, तो बोलेंगे क्या कि वैसा पदार्थ है जिसका द्रव्यमान और आयतन क्या होगा, निश्चित होगा, और इसका आकार की क्या होता है, निश्चित होता है, क्या कहलाएगा, ठोस कहलाएगा, समझा ना। तो देखिए इसको कि Solid State यानी सॉलिड को कितने भागों में बांटा गया है उसको देखेंगे। तो जनरली ठोस को दो भागों में बांटा गया है, जिसमें पहला को बोला जाता है crystalline सॉलिड। क्या बोला जाता है, crystalline सॉलिड, crystalline सॉलिड जिसे बोला जाता है क्रिस्टल, क्रिस्टलीय ठोस। क्या बोला जाता है, क्रिस्टलीय ठोस। दूसरा आपका होता है non crystalline solid, non crystalline solid या इसी को बोला जाता है amorphous सॉलिड, amorphous सॉलिड जिसे बोला जाता है अक्रिस्टलीय ठोस, अक्रिस्टलीय ठोस, अक्रिस्टलीय ठोस। क्या बोला जाता है, अक्रिस्टलीय ठोस बोला जाता है, है ना। तो ठोस को दो भागों में बांटा गया है, जिसमें पहला को बोला जाता है crystalline सॉलिड, दूसरा को बोला जाता है नॉन crystalline सॉलिड, या इसी को बोला जाता है क्या, amorphous सॉलिड बोला जाता है ना। तो आज हम लोग देखेंगे कि क्रिस्टलीय ठोस सॉलिड और नॉन crystalline सॉलिड ये दोनों का प्रॉपर्टीज देखेंगे। तो आप लोग को बिहार बोर्ड एक क्वेश्चन पूछता है यहाँ से कि क्रिस्टलीय सॉलिड और नॉन crystalline सॉलिड में अंतर स्पष्ट करें, है ना। तो ये क्वेश्चन हो सकता है कि आपको दो नंबर में पूछ दे या पांच नंबर में पूछ दे। यदि पांच नंबर में पूछा जाए तो इसका प्रॉपर्टीज पांच को लिखना पड़ेगा, पांच को अंतर इसके बारे में लिखेंगे। तो दोस्तों आज हम लोग इसका पहला ही क्वेश्चन पढ़ेंगे क्या कि क्रिस्टलीय ठोस और अक्रिस्टलीय ठोस में अंतर स्पष्ट करें। तो क्वेश्चन आप लिखिएगा पहला कि क्रिस्टलीय ठोस एवं अक्रिस्टलीय ठोस में अंतर स्पष्ट करें। तो इसका आज हम लोग अंतर देख लेते हैं, तो इसका प्रॉपर्टीज भी हो जाएगा, इसमें तो अंतर हो ही जाएगा, समझे ना। तो आज हम लोग Solid State का फर्स्ट क्वेश्चन आज लिखेंगे कि क्रिस्टलीय ठोस और अक्रिस्टलीय ठोस में अंतर स्पष्ट करें। तो दोस्तों आइए आज हम इस एक क्वेश्चन को हल करते हैं। तो आइए आज हम लोग क्वेश्चन लिखते हैं। पहला एक पट्टी हम दोनों को डिवाइड कर देते हैं, जिस पर ये पट्टी लिखेंगे हम लोग का क्या रहेगा, crystalline solid. तो देखिएगा हम लोग देखेंगे crystalline solid और नॉन crystalline solid में अंतर। तो इसका पहला अंतर आपका क्या हो जाएगा, देखिएगा तो इसका क्या होता है, crystalline solid का इसका होता है कि निश्चित एवं ज्यामितीय आकृति होता है। क्या होता है, इसका निश्चित एवं ज्यामितीय आकृति होता है। कहने का मतलब तात्पर्य क्या होता है कि इसके अंदर जो crystalline solid के अंदर जो उसका पार्टिकल्स होगा, कण होगा, जब इसको जब स्ट्रोक किया जाए, जब इसको तोड़ा जाएगा तो वो जब टूटेगा तो सेम आकार में ही टूटेगा, समझे ना। इसका जो मान लीजिए कि इसके परमाणु, इसके एटम के संरचना ऐसा है तो नेक्स्ट वाले एटम का भी संरचना ऐसा ही होगा, समझे ना। सभी का जो structure होगा सेम होगा, समझे ना। जब उसको स्ट्रोक किया, जब उसको तोड़ा जाएगा ना तो उसका के अंदर जो भी एटम का जो संरचना होगा, structure होगा, सेम आकार के ही होगा, समझे ना। लेकिन जब इसको non crystalline, non crystalline solid को जब तो, तोड़ा जाता है तो इसमें क्या होता है कि इसका जो आकार जो होता है, मान लीजिए कि पहला आकार इसका ऐसा आया तो दूसरा जरूरी नहीं कि ऐसा ही आएगा, हो सकता है कि तीसरा आपका ऐसा हो सकता है, वो हो, हो सकता है कि ऐसा हो जाए। तो इसका जो होता है निश्चित आकार नहीं होता है, किसका, नॉन crystalline solid का, समझे ना। ये, ये क्या होता है, इसका एक निश्चित ज्यामितीय आकृति होता है, लेकिन इसका निश्चित ज्यामितीय आकृति नहीं होता है। तो इसमें क्या लिखेंगे कि इसका निश्चित ज्यामितीय आकृति नहीं होता है, इसकी निश्चित ज्यामितीय आकृति नहीं होती है। तो क्या होगा कि नॉन crystalline solid का इसके निश्चित ज्यामितीय आकृति नहीं होता है, समझे ना। फिर नेक्स्ट आप लोग देखेंगे इसका ये, ये पॉइंट हम लोग को समझने के लिए क्या है कि यह दीर्घ परासी व्यवस्था होता है। यह क्या होता है कि इसमें, इसमें लघु परासी व्यवस्था पाया जाता है। तो इसमें क्या होता है कि यह जो दीर्घ परासी व्यवस्था होता है, यह क्या होता है, इसमें लघु परासी व्यवस्था है। तो इसको समझते हैं क्या कि दीर्घ परासी व्यवस्था कहने का मतलब क्या है कि लॉन्ग रेंज होगा, लॉन्ग रेंज होगा। और लॉन्ग रेंज जब ये रहेगा तो परासी व्यवस्था यानी व्यवस्थित रहेगा तो क्या रहेगा, इसके अंदर जो crystalline solid के अंदर जो एटम होगा, पार्टिकल्स हो जा, होगा जो एक दीर्घ परासी व्यवस्था में होगा, सही ना। लॉन्ग रेंज यानी कह सकते हैं कि निश्चित श्रेणी में होगा, समझे ना। जैसे देख लीजिए कि इ, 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 किसी प्रकार क्या है, crystalline solid का एटम है, समझे ना।
जो सेम इस कदर आपको दिखाया जा रहा है, है ना। इस प्रकार से उसके अंदर आपका क्या है, एटम पाया गया है, जो जस्ट एकदम ऐसे करेगा, है ना। इसके बाद ए, फिर इसके बाद ए, फिर इसके बाद ए, इसके बाद ए, फिर ऐसे है, समझे ना। एक निश्चित क्रम में ही रहता है, समझे ना। सभी का जो सेंटर है मैच करेगा एक दूसरे से, समझे ना। लेकिन जब इसको में देख-, देखिएगा एक लॉन्ग, लॉन्ग रेंज में है कि नहीं, दीर्घ परासी में है कि नहीं, एक लंबा गया कि ना। लेकिन जब इसको में देखा जाता है कि जब न, क्या बोलता है अक्रिस्टलीय ठोस में देखा जाता है तो इसमें क्या होता है, एक एटम यहाँ है तो एक एटम यहाँ पे है, फिर एक एटम यहाँ पे है, फिर यहाँ पे हो जाता है, फिर यहाँ पे, फिर क्या बोलता है यहाँ पे, फिर यहाँ पे। तो इसको क्या होता है कि एरा में किसी प्रकार का न, कि, यहाँ पे देखिए एटम का इसका सेंटर मिला, ये मिल रहा है क्या, नहीं मिल रहा है, यहाँ पे जा रहा है, ये इसका यहाँ है, समझा। तो ये क्या होता है कि एक वो दूसरे के साथ जाएगा, जैसे यहाँ पे देखिए ये दोनों साथ है, फिर इसका ब्रेक हो गया, समझा। इसका जो रेंज, रेंज हो गया, एक सीरीज हो गया एटम का, टूट जाता है, तो ला-, काफी लंबा सफर ये तय नहीं कर पाता, समझे ना। तो ये दोनों का जो सीरीज होता है ये ज्यादा दूर तक नहीं होता है एटम का, इसलिए क्या कहेंगे कि लघु परासी व्यवस्था होता है, यानी बहुत ही छोटा छोटा रूप में एक दूसरे से रहता है, समझे ना, अटैच रहता है एटम। लेकिन जब इसको में देखा जाता है crystalline सॉलिड में, तो जो एटम होता है सभी जहां तक जब स्टार्ट हो गया तो जब तक ये क्या बोलता है crystalline सॉलिड खत्म नहीं होगा, सब एक ही व्यवस्था में रहेगा, समझे। यहाँ से लेकर वहां तक सभी का सेंटर मिलेगा, किसमें, crystalline सॉलिड के एटम में, समझे ना। crystalline सॉलिड के एटम में क्या होगा कि सभी के एटम का जो केंद्रक होगा, सेंटर होगा, सभी का एक साथ मिलेगा, समझे ना, ऐसा होता है। तो इसलिए क्या बोला जाता है कि यह दीर्घ परासी व्यवस्था में होता है, लेकिन नॉन crystalline सॉलिड क्या होता है, लघु परासी व्यवस्था में होता है, समझे। जैसा कि आप लोग देख लीजिए, थोड़ा सा इमेजिन कर लीजिए, इसको आप बढ़िया से समझ लीजिए। जैसा कि हम लोग देखे हैं कि स्कूल वगैरह में परेड होता है, परेड होता है तो वहां पे जो भी बच्चे होते हैं उस बच्चे को हम लोग मान लेते हैं क्या, एटम मान लेते हैं, समझे ना। आइए एक ले लीजिए जहां पे आप लोग मेला, मेला देखे होंगे, तो मेला पर, मेला में जाइएगा तो वहां पे जो भी, जो भी पब्लिक रहते हैं, कोई भी एक अपने सीरीज में नहीं चलते हैं ना, कोई भी अपने लाइन को फॉलो नहीं करते हैं उसमें। लेकिन एक परेड जब होता है एक लाइन को फॉलो करता है, तो वहां पे लाइन में जो बच्चे रहते हैं उसको मान लीजिए क्या कि एटम होता है, समझे, सभी एक सीरीज में रहता है, समझे, रहते हैं कि नहीं, सभी बच्चे वहां पे सीरीज में रहते हैं। तो उसी प्रकार से एटम भी रहता है crystalline सॉलिड में, तो वहां पे एटम जो होता है वो भी एक सीरीज में रहता है, समझे ना, एक लॉन्ग रेंज में उसका जो रहता है ना लाइन रहता है, एक लंबे श्रृंखला में उसका रहता है, और कभी क-, कहीं पे भी उसका ब्रेक नहीं करता, जब तक वो एंड नहीं हो जाए, जब तक वो क्या रहता है उसका रेंज उसी प्रकार से रहता है, लंबा रहता है। लेकिन जहां पे देखिए भीड़ वगैरह रहता है वहां पे एक पब्लिक दूसरे पब्लिक के साथ ही रहेगा, लेकिन फिर तीसरा देखिएगा कि फिर तीसरा ऐसे हो जाता है ना, फिर उसके बगल में हो जाएगा, फिर उसके इसके बगल में हो जाएगा। तो उसमें क्या होता है, उसमें किसी प्रकार का सीरीज नहीं पाया जाता है। समझ, सीरीज होगा तो बस छोटा छोटा होता है। उसी प्रकार से नॉन crystalline सॉलिड में भी वैसा ही होता है, समझे ना, कि नॉन crystalline सॉलिड में भी क्या होता है, एटम जो होता है एक दूसरे से पाएगा, फिर दूसरा होगा, फिर तीसरा आपको छटक जाएगा, फिर यहाँ पे हो जाएगा। तो उसमें किसी प्रकार का जो रेंज होता है, सीरीज होता है, बहुत ही छोटा छोटा होता है। तो क्या बोलेंगे इसमें लघु परासी व्यवस्था होता है या दीर्घ परासी व्यवस्था होगा, समझ समझ में आ गया होगा ये वाला। तो फिर नेक्स्ट आप लोग देखते हैं इसको, हम लोग तीसरा देखेंगे। तो ये crystalline सॉलिड में तीसरा हम लोग देखते हैं, देखते हैं क्या कि यह एक क्या होता है, विषम दैशिका होता है, और यह क्या होता है, समदैशिका होता है। तो क्या इसको हम लिखेंगे कि crystalline सॉलिड क्या होता है, यह विषम दैशिका दैशिका होता है, या कहेंगे कि इसमें विषम दैशिका पाया जाता है, और इसमें क्या होता है, इसमें समदैशिका पाया जाता है, समदैशिका दैशिका पाया जाता है, या होता है भी कह सकते हैं, सेम एस। क्या होगा कि crystalline सॉलिड का होता है विषम दैशिका होता है, लेकिन नॉन crystalline, crystalline सॉलिड क्या होगा, समदैशिका होता है। यहाँ पे एक समझने वाली टर्म क्या है कि विषम दैशिका और समदैशिका होता है क्या, है ना। समदैशिका और विषमदैशिका कहने का तात्पर्य इसका ये है कि जब ये भौतिक गुण को, जब फिजिकल प्रॉपर्टीज को crystalline सॉलिड से जब पर, भिन्न भिन्न दिशाओं से जब उसको प्रवाहित करेंगे तो उसका जो परिणाम, जो रिजल्ट होगा, भिन्न भिन्न प्राप्त होगा। कहने का तात्पर्य क्या हुआ कि जब हम कि मान लीजिए कि ये मेरा crystalline सॉलिड है, किसी प्रकार मान लीजिए कि crystalline सॉलिड है, और जब हम फिजिकल प्रॉपर्टीज को, भौतिक गुण को जब इसके अंदर से प्रवाहित करेंगे, मान लीजिए कि यहां से मैंने किसी लाइट लाइट को डाला तो यहाँ पे मान लीजिए कि इसका रिजल्ट प्राप्त हो गया दस, है ना। फिर मैंने यहां से डाला तो यहाँ पे मेरा रिजल्ट प्राप्त हुआ पांच, फिर मैंने यहां से डाला तो यहाँ पे मेरा प्राप्त हुआ कितना, पंद्रह, समझे ना, कितना प्राप्त हुआ। तो देखिए जब हम भिन्न भिन्न दिशाओं कभी यहां से डालते हैं तो दस होता है, जब यहां से डालते हैं तो पंद्रह, फिर यहां से डालते हैं तो पांच, समझे ना। तो जब विभिन्न दिशाओं से जब crystalline सॉलिड में भौतिक गुण को यानी फिजिकल प्रॉपर्टीज को जब प्रवाहित किया जाता है तो उसका रिजल्ट क्या होता है, भिन्न प्राप्त होगा। तो क्या क्या कर रहा है कि विषम दैशिका, है ना, कि विषम दिशाओं से जब हम भौतिक गुणों को प्रवाहित करेंगे तो उसका रिजल्ट विषम प्राप्त होगा, विभिन्न प्राप्त होगा, समझे। तो उसका रिजल्ट क्या प्राप्त होगा, भिन्न भिन्न प्राप्त होगा, तो उसे क्या बोलेंगे, crystalline सॉलिड का वो प्रॉपर्टीज कहलाएगा, समझे ना। लेकिन जब हम नॉन crystalline सॉलिड में जब भौतिक गुण को, फिजिकल प्रॉपर्टीज को जब प्रवाहित करेंगे तो उसका रिजल्ट सेम प्राप्त होगा। मान लीजिए कि यहाँ से मैंने किसी लाइट को प्रवाहित किया यहाँ से, तो यहाँ पे भी मेरा 10 प्राप्त हुआ, फिर यहाँ से भी प्रवाहित किए तो यहाँ पे भी मेरा 10 प्राप्त हुआ, फिर यहाँ से भी प्रवाहित करेंगे तो यहाँ पे भी 10। तो यहाँ पे क्या देखा जा रहा है कि जब हम विभिन्न दिशाओं से भी हम अपने इस भौतिक गुण को, फिजिकल प्रॉपर्टीज को प्रवाहित करें तो इसका रिजल्ट सेम एज प्राप्त हो रहा है, 10 10 प्राप्त हो रहा है। तो इसको क्या कहेंगे कि जब भौतिक गुण, जब नॉन crystalline सॉलिड में विभिन्न दिशाओं से भौतिक गुण को, फिजिकल प्रॉपर्टीज को प्रभावित किया जाएगा तो उसका रिजल्ट सेम एज एक ही प्राप्त होगा, समझे? तो उसे क्या बोला जाएगा, समदैशिका बोला जाता है। इसमें क्या बोलेंगे कि crystalline सॉलिड में विषमदैशिका पाया जाता है, लेकिन नॉन crystalline सॉलिड में क्या पाया जाता है, समदैशिका पाया जाता है। इसमें किसी प्रकार का कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। तो नेक्स्ट अगला हम लोग का क्या है अंतर वो देखते हैं। तो देखिएगा अगला हम लोग का क्या है, crystalline सॉलिड है। तो इसमें जो अंतर परमाणविक बल जो होता है प्रबल होता है, बहुत ही स्ट्रांग होता है, समझे ना। किसमें, crystalline सॉलिड में क्या होता है कि अंतर परमाणविक बल जो होता है क्या होता है, स्ट्रांग होता है, बहुत ही प्रबल होता है, समझे ना। तो स्ट्रांग अंतर परमाणविक बल कहते हैं किसको, समझे कि अंतर परमाणविक बल होता है किसको, क्या होता है, सर? तो crystalline सॉलिड के अंदर जो अणु पाया जाएगा तो दो अणुओं के बीच में लगने वाला बल ही क्या कहलाता है, अंतर परमाणविक बल कहता है, इंटरमोलिकुलर से फोर्स कहलाता है, समझे। यानी दो अणुओं के बीच जैसे देख लीजिए क्या कि ये मेरा crystalline सॉलिड का अंदर का structure पाया गया, तो इसमें क्या देखेंगे कि एक अणु दूसरे अणु के बीच जो ये दोनों में एक बल लगेगा, ये दोनों बल से क्या होगा, एक दूसरे में अटैच रहेगा। तो एक अणु दूसरे अणु पर जो बल लगाएगा उसी बल को क्या बोला जाता है, अंतर परमाणविक बल बोला जाता है, इंटरमोलिकुलर से फोर्स बोला जाता है। तो इंटरमोलिकुलर फोर्स क्या होता है कि crystalline सॉलिड में स्ट्रांग होता है, समझे ना, प्रबल होता है। लेकिन जब नॉन crystalline सॉलिड को देखा गया तो इसमें इसके अपेक्षा crystalline सॉलिड के अपेक्षा क्या होता है कि नॉन crystalline सॉलिड में अंतर परमाणविक बल क्या होता है, वीक होता है। किसके अपेक्षा, crystalline सॉलिड के अपेक्षा। तो इसमें क्या बोलेंगे दोस्तों कि इसमें इसमें अंतर परमाणविक अंतर परमाणविक बल दुर्बल होता है। क्या होता है, दुर्बल होता है। समझ में आ गया ना कि इसमें जब दो अणुओं के बीच जो बल लगेगा, चाहे वो अट्रैक्शन फोर्स हो या रिपल्सन फोर्स हो, समझे ना, तो उसमें जो बल लगता है क्या होता है, प्रबल होता है। किसमें, crystalline सॉलिड में। और नॉन crystalline सॉलिड में क्या होता है, दुर्बल होता है, समझे ना, कमजोर होता है। किसके अपेक्षा, crystalline सॉलिड के अपेक्षा। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्या, तो जैसे इसके जैसा एक और है, इसी अंतर परमाणविक के है, समझे। तो देखिएगा कि crystalline सॉलिड में जो अंतर परमाणविक जो दूरी होता है, डिस्टेंस होता है, बहुत ही कम होता है। अंतर परमाणविक कर रहा है यानी अंतर परमाणविक यानी फिर देखेंगे क्या, क्रिस्टल के अंदर जाके देखेंगे कि अणुओं के बीच के, सही ना, अंतर परमाणु कह दिया कि अणु अणुओं के बीच ही हम लोग देखेंगे। तो क्या कर रहा है कि दूरी करा, तो अंतर परमाणविक दूरी करा ना, तो इंटरमोलिकुलर से डिस्टेंस के बारे में बात कर रहा है। तो क्या कर रहा है क्या कि crystalline सॉलिड के अंदर जो होता है इंटरमोलिकुलर से डिस्टेंस जो होता है लघु होता है। क्या होता है, लघु होता है, या ना के बराबर भी कह सकते हैं, समझे ना, किसमें, crystalline सॉलिड में। तो crystalline सॉलिड में क्या होता है, इसमें crystalline सॉलिड में क्या होता है कि अंतर परमाणविक दूरी क्या होगा, लघु होगा, लेकिन नॉन crystalline सॉलिड में क्या होगा, दीर्घ होता है। तो यानी अंतर परमाणविक दूरी का यानी जब अंतर यानी नॉन crystalline सॉलिड के अंदर जब देखेंगे तो अणुओं के बीच के जो डिस्टेंस होगा ये दोनों क्या होगा, अधिक होगा, किसके अपेक्षा, crystalline सॉलिड के अपेक्षा, समझे ना। तो यही जो आपको डिस्टेंस यहाँ पे देखा जाएगा तो बहुत नगण्य होता है, ना के बराबर होता है, समझे ना। इसमें जो दो अणुओं के बीच के दूरी, इसी कारण से क्या होता है कि ठोस क्या होता है, मजबूत होता है, समझे, कठोर होता है। जब दो अणु आपस में एकदम सटे सटे एक साथ अटैच रहेंगे तो उसको जब उस पर जब हम तो इसी प्रकार से क्या होता है कि ये कंप्रेसिबिलिटी इसमें कम पाया जाता है, इसको क्या बोला जाता है, कंप्रेसिबिलिटी इसको में नहीं पाया जाता है, इसको में पाया जाता है, है ना। तो देखिएगा जब इसको हमें इसमें क्या देखा जाए कि अणुओं के बीच के जो दूरी होता है क्या होता है, बहुत ही कम होता है, इसमें क्या होता है, इसके अपेक्षा अधिक होता है। देखिएगा crystalline सॉलिड जो होता है इसका टेम्परेचर निश्चित होता है, लेकिन इसका अनिश्चित होता है। या इसको ये भी कहा जाता है कि ये कूलिज या इसमें कूलिज कर्व, यानी इसको बोल सकते हैं क्या कि यह यह पाया जाता है क्या, यह असतत होता है या सतत होता है, यानी यह डिसकंटिन्यूअस होता है या कंटिन्यूअस होता है। ये डिसकंटिन्यूअस और कंटिन्यूअस कहने का तात्पर्य आखिर क्या है, तो इसका कहने का तात्पर्य यह है कि यह असतत होता है, यह सतत होता है। कहने का मतलब क्या है कि इसको जब टेम्परेचर दिया जाएगा इस पर crystalline सॉलिड पर, तो ये क्या होगा कि अपना असतत यानी यह एक निश्चित टेम्परेचर पर ही अपने फॉर्म अपने रूप को चेंज करेगा। जैसे मान लीजिए कि माना जा रहा है कि यह क्या है, इसका टेम्परेचर ये ये, ये किसी प्रकार का कोई crystalline सॉलिड है और इसका गलनांक बिंदु कितना है, यह 100, मान लीजिए कि इसका गलनांक बिंदु 120 डिग्री सेल्सियस है, और जब तक 120 डिग्री सेल्सियस है और क्या होता है, इसके पहले क्या है, यह ठोस में है। जब तक ला मैं इस पर 120 डिग्री सेल्सियस से टेम्परेचर ना दूं तब तक ला ये क्या लिक्विड फॉर्म में चेंज नहीं होगा, समझे ना। तो ये क्या हो गया कि यहाँ पे जब इसको हम टेम्परेचर देंगे 120 डिग्री तो तो क्या है, पहले ही क्या है, ठोस अवस्था में पाएगा, लेकिन जब इसको हम 120 डिग्री टेम्परेचर दिए तो ये धीरे धीरे क्या हो जाएगा, ये लिक्विड फॉर्म में चेंज करेगा। ये 120 डिग्री टेम्परेचर तब तक रहेगा इसका जब तक कि ये पूरा जो ठोस है लिक्विड में ना बदल जाए। और फिर जैसे ही ये पूरा ठोस लिक्विड में बदल गया तो फिर इसका टेम्परेचर बढ़ने लगेगा, फिर 120 है, फिर 130 है। अब मान लीजिए कि 130 है, आई 150 पर क्या हो जाता है, लिक्विड से गैस में बदल जाता है। फिर जब फिर 120, फिर 130, 140, 100, फिर 150 पर जाएगा टेम्परेचर तो पूरा जो लिक्विड हो गया, पहले ठोस से लिक्विड में बदला 120 डिग्री पर, आइए जैसे ही एक सौ, ये डेढ़ सौ डिग्री सेल्सियस पर जाएगा तो क्या में गैस के फॉर्म में चेंज कर जाएगा। तो जैसे ही 150 डिग्री सेल्सियस पर गया तो इसका जो भी ये लिक्विड फॉर्म है, जब तक पूरा लिक्विड जो गैस में न बदल जाएगा तब तक ला जो इसका टेम्परेचर रहेगा कितना रहेगा, 150 डिग्री सेल्सियस ही रहेगा। लेकिन जब नॉन crystalline सॉलिड में देखा गया तो इसमें क्या होता है, एक कंटिन्यू वे में होता है। जैसे देखिएगा कि प्लास्टिक को जब हम गर्म करते हैं तो इसका एक निश्चित टेम्परेचर नहीं होता है, कितना टेम्परेचर पर ही गलेगा, समझे। तो इसका क्या होता है कि जब हमें प्लास्टिक में से टेम्परेचर दिया जाए तो ये क्या होता है, पहले धीरे धीरे मुलायम पड़ता है, फिर ये मुलायम के बाद फिर लिक्विड में बदलता है, फिर लिक्विड से और थोड़ा सा और पतला लिक्विड हो जाता है, फिर वो गैस में बदलता है। तो क्या होता है कि, कि नॉन crystalline सॉलिड होता है एक एकदम कंटिन्यू वे में अपना कार्य करते जाता है। लेकिन crystalline सॉलिड में क्या होता है कि यहाँ पे आएगा तो 120 डिग्री हुआ तो क्या हो जाएगा, ये ये लिक्विड फॉर्म में चेंज करेगा, तो यहाँ पे इसका टेम्परेचर रुक जाएगा, लेकिन टाइम इसका बढ़ता जाएगा। फिर फिर पूरा जो सॉलिड है पूरा लिक्विड में न बदल गया तब तक इसका टेम्परेचर 120 डिग्री रहेगा। फिर ये पूरा लिक्विड में बदल जाएगा तो फिर टेम्परेचर के साथ फिर बढ़ेगा, टेम्परेचर बढ़ेगा, टाइम बढ़ेगा। फिर एक सौ डेढ़ सौ डिग्री सेल्सियस आया तो फिर टोटल जो आपका लिक्विड था वो गैस में नहीं तब तक बदलेगा जब तक इसका टेम्परेचर कितना रहेगा, 150 डिग्री सेल्सियस ही रहेगा, समझे ना। तो इसका क्या होता है, इसका टेम्परेचर निश्चित होता है और इसका टेम्परेचर निश्चित नहीं होता है, समझे ना। यह अनियमित टेम्परेचर पर अपना कार्य करना स्टार्ट हो जाता है। तो इसको क्या बोलेंगे, ये भी बोल सकते हैं क्या कि यह डिसकंटिन्यूअस होता है या कंटिन्यूअस होता है। डिसकंटिन्यूअस करने का मतलब क्या कि यह असतत होता है, सतत, यह सतत होता है और ये क्या होता है, यह सतत होता है होता है। तो ये आपका छठा पॉइंट क्या हो गया कि यह डिसकंटिन्यूअस होता है और यह क्या होता है, कंटिन्यूअस होता है ना, यह सतत होता है और ये असतत होता है। तो नेक्स्ट हम लोग अगला देखते हैं पॉइंट, देखिएगा अगला पॉइंट सातवां नंबर आपका पॉइंट क्या हो जाएगा। तो देखा जाए तो ये crystalline सॉलिड जो होता है, फिर इसको क्या देखा गया कि जब इसको <clears throat> इसको काट के देखने पर इसको पहचाना जाए कि इसको कैसे पहचानेंगे, इसको काट के देख के, तो crystalline सॉलिड को जब काटा जाता है, जब इसे crystalline सॉलिड को जब किसी धारदार औजार से काटा जाता है तो इसका जो आंतरिक सतह होता है चिकना होता है, लेकिन जब नॉन crystalline सॉलिड को काटा जाता है तो क्या होता है, रुखड़ा होता है। ये समझ में नहीं आया, लेकिन थोड़ा सा देखिए हम समझाते हैं कैसे। देखिए मान लीजिए कि ये मेरा ये crystalline सॉलिड है, सुना, ये crystalline सॉलिड है, हम इसे किसी धारदार, ये मेरा धारदार औजार है, अब इसी धारदार औजार से मैंने इसको काटा, समझे ना, तो काटने के बाद मेरा जो आंतरिक सतह क्या प्राप्त होगा, ये वाला प्राप्त होगा। तो ये क्या करा कि इसका आंतरिक सतह चिकना होगा, लेकिन किसके अपेक्षा, बाहरी वाले सतह जो रहेगा उसके अपेक्षा। जब crystalline सॉलिड को धारदार औजार से काटा जाता है तो इसका जो आंतरिक सतह होता है बाहरी सतह के अपेक्षा क्या होगा, चिकना होगा, स्मूथ होगा। किसके अपेक्षा, बाहरी वाले सतह के अपेक्षा। कोई भी यदि पहचानने का बहुत ही एकदम सरल उपाय है कि किसी क्रिस्टलीय सॉलिड या किसी ठोस को ले लेकर उसको काटा जाए, काटने के बाद देखें कि इसका बाहरी सतह चिकना है और आंतरिक सतह क्या है, रुखड़ा है। यदि आंतरिक सतह रुखड़ा पाया गया तो मेरा हो जाएगा क्या, नॉन crystalline सॉलिड। यदि चिकना पाया गया तो मेरा क्या हो जाएगा, crystalline सॉलिड ना। तो इसको हम लोग लिखते हैं क्या कि जब crystalline सॉलिड को धारदार औजार से काटा जाता है तो इसका आंतरिक सतह होता है वो चिकना होता है, स्मूथ होता है, समझे ना। लेकिन जब नॉन crystalline सॉलिड को काटा जाता है तो इसका आंतरिक सतह क्या होगा, रुखड़ा प्राप्त होगा। क्या प्राप्त होता है, रुखड़ा प्राप्त होता है। तो इसे भी क्या लिखेंगे, तो देखा जाए कि इसे, इसे धारदार औजार से काटने पर इसका आंतरिक सतह क्या होता है, रुखड़ा होता है ना, क्या होता है, रुखड़ा होता है। हो गया ना। तब इसका एग्जाम्पल देख लेंगे, देखते हैं। तो इसका एग्जाम्पल बहुत सारे हैं, जैसे में ले लीजिए क्या, सिल्वर ले लीजिए ना, सिल्वर, फिर आपको क्या ले लीजिए, एफी ले लीजिए ना, जो आपको मन करे वो ले सकते हैं, सर ना। बहुत सारे इसका एग्जाम्पल है, कॉपर, जो भी आपको मन कर रहा है, यदि ना पहचान में आए तो फिर उसको काट के देखेंगे, पहचानेंगे ना। तो देखा जाए इसको, देखिएगा तो क्या हो गया आपका, एजी हो गया, एफी हो गया ना, कॉपर हो गया, फिर आपका क्या हो जाएगा, NaCl हो जाएगा। फिर आपको फिर जी करे कि नहीं, हम H2O लेंगे, क्या कि H2O मेरा क्या है, NaCl है दोस्तों ना, NaCl। फिर H2O है, H2O क्या crystalline सॉलिड है, सिर्फ H2O कहेगा तो इसको हम पहचान ना पाएंगे, वो लिक्विड फॉर्म में है, समझा। तो H2O रहेगा लेकिन किस फॉर्म में रहेगा, आइस के रूप में, बर्फ के रूप में रहेगा, तो ये मेरा crystalline सॉलिड होगा, समझे ना। ये क्या होगा, crystalline सॉलिड होगा, अन्यथा नहीं होगा। वगैरह बहुत सारे ऐसे आपके पास एग्जाम्पल है, ज्यादा हम लोग एग्जाम्पल लेंगे नहीं। फिर नेक्स्ट हम लोग देखेंगे क्या, नॉन crystalline सॉलिड। तो नॉन crystalline सॉलिड में कौन कौन आ जाएगा आपका, समझे ना। तो इसमें आ जाएगा आपका प्लास्टिक आ जाएगा, प्लास्टिक ना, क्या आ जाएगा, प्लास्टिक हो गया आपका। फिर आपका रबड़ हो गया, रबड़, रबड़ हो गया, फिर आपका कांच ना, जिसको शीशा बोला जाता है, कांच, ग्लास, है ना, ग्लास में ये बहुत प्रकार के होते हैं, समझे ना। फिर कांच हो गया आपका, फिर ये तो क्या आपका नेक्स्ट है, उच्च अनु अनुभार वाले जो भी पॉलीमर होता है, बहुलक तो होता है, सभी नॉन crystalline सॉलिड के अंतर्गत आता है। तो दोस्तों आज हम लोग हम लोगों ने देख लिया crystalline सॉलिड और नॉन crystalline सॉलिड में अंतर, समझ ना। फिर नेक्स्ट हम लोग देखेंगे कि crystalline सॉलिड को कितने भागों में बांटा गया है और कैसे बांटा गया है, किस आधार पर बांटा गया है, उसके बारे में आज हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो यदि दोस्तों मेरा ये वीडियो यदि आप लोग को पसंद आता है तो इसका क्या बोलता है, लाइक एंड सब्सक्राइब अवश्य करें, ताकि मेरा जो भी अगला वीडियो आएगा उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके, समझ ना। यदि आप मेरे साथ जुड़े रहेंगे तो आपका जो chemistry की जो तैयारी हो, हो जाएगी बहुत ही बेटर होगा, समझ ना। तो ताकि मेरे चैनल को इसलिए सब्सक्राइब करें ताकि आपको कंटिन्यू वे में जो भी मेरा वीडियो यहाँ पे अपलोड करें वो वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके, है ना। तो तब तक के लिए नमस्कार, बाय दोस्त।